दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, HDFC Bank में रेगुलर बेसिस पर काफ़ी सारी job opportunities आती रहती हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ वो सभी job opportunity के बारे में जो कि प्रेजेंटली HDFC Bank में आई है। आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाली हूँ कि कौन-कौन सी लोकेशंस पर और कौन-कौन सी पोजीशंस पर HDFC Bank काफ़ी सारे लोगों को हायर कर रही है, क्या ELIGIBILITY क्राइटेरिया है, क्या क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, कितनी आपको सैलरी दी जा रही है। आज मैं आपको देने वाली हूँ पूरी जानकारी। लेकिन दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे कहना चाहूंगी, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए एंड बेल आइकन को भी दबा दीजिए।
सो फ्रेंड्स, जब आप डिस्क्रिप्शन के लिंक को Click करेंगे तो आप jobnow247.com की ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे और यहां पर आप चेकआउट कर सकेंगे कि HDFC Bank में जो लेटेस्ट job opportunity आई है वो आपको यहां पर इस तरह से दिखाई दे जाएगी। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगी कि jobnow247.com की ऑफिशियल वेबसाइट पर रेगुलर बेसिस पर काफ़ी सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं जिनके लिए आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। तो प्रेजेंटली यहाँ पर HDFC की जो जॉब वैकेंसी है वो अपडेट हो चुकी है। अब आपको करना क्या है, जब आप यहाँ पर अप्लाई नाउ के बटन पर Click करेंगे, देखिए इस तरीके से यहाँ पर आपको अप्लाई नाउ के बटन पर Click करना है और जैसे ही आप अप्लाई नाउ के बटन पर Click करेंगे तो, तो आप पहुंच जाएंगे डायरेक्टली HDFC Bank की ऑफिशियल वेबसाइट। जी हाँ फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं आप सभी के सामने ओपन अप है HDFC Bank की ऑफिशियल वेबसाइट और आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं कि HDFC Bank में साढ़े बारह हज़ार के आसपास प्रेजेंटली वैकेंसीज निकली है। ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये HDFC Bank की ऑफिशियल वेबसाइट कह रही है, जिसमें आप देख सकते हैं बारह हज़ार के आसपास जॉब वैकेंसीज जो हैं ये पोस्ट हो चुकी हैं। ये सभी लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज हैं, काफ़ी सारी लोकेशंस पर आई हैं और काफ़ी सारी पोस्ट पर आई हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि कौन-कौन सी पोस्ट पर ये वैकेंसीज हैं और कौन-कौन सी लोकेशंस पर हैं। तो फर्स्ट पेज पर अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत सारी पोस्ट यहाँ पर दिखाई देगी। RBB personal banker, business analyst, RBB personal banker, sales manager, marketing service manager, credit manager, system analyst, साथ ही साथ आप देख सकते हैं आरबीबी टेलर ऑथराइजर, इसके साथ साथ customer care executive, collection manager, credit manager, program manager जैसी बड़ी-बड़ी प्रोफाइल में, साथ ही में कुछ ऐसी प्रोफाइल में जिसमें कम एक्सपीरियंस मांगा जाता है, उनमें भी यहाँ पर काफ़ी सारी job opportunity आई है। इसके साथ साथ आप लोकेशंस भी देख सकते हैं, India के कोने-कोने से आप देख सकते हैं तमिलनाडु, मुंबई, उड़ीसा, इसके साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर महाराष्ट्र, तेलंगाना, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, काफ़ी सारी जगहों से, गोवा, इसके साथ साथ केरला, बहुत सारी लोकेशंस पर यहाँ पर जो है ये वैकेंसीज जो है वो पोस्ट हुई हैं। तो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं कि कितनी सारी वैकेंसीज हैं और कितनी सारी पोस्ट है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक अपडेट देना चाहूँगी। अगर आप अपना करियर वाकई में एक अच्छी बैंक में या एक अच्छी बड़ी प्राइवेट कंपनी में बनाना चाहते हैं, एक ऐसी प्रोफाइल में जिसमें काफ़ी अच्छी जॉब सिक्योरिटी हो, साथ ही साथ बहुत अच्छी सैलरी हो। तो आपको बताना चाहूँगी कि ओडिन स्कूल आपकी इस चीज़ में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आप अपना करियर फुल स्टैक डेवलपर की प्रोफाइल में बनाना चाहते हैं, एक अच्छी बड़ी कंपनी के साथ बनाना चाहते हैं, तो आप भी इनकी तरह अपना करियर एक अच्छी बड़ी कंपनी में इस प्रोफाइल में बना सकते हैं। आपको बताना चाहूँगी कि ये हर महीने काफ़ी सारे बूट कैंप लेकर के आते हैं और इस बार जो बूट कैंप आया है इसमें आपको तीस हज़ार रुपये तक की स्कॉलरशिप दी जा रही है। साथ ही साथ आपको नो कॉस्ट ईएमआई का भी ऑप्शन दिया जा रहा है। अगर आप वाकई में एक अच्छी बड़ी कंपनी में एक अच्छे सैलरी पैकेज के साथ काम करना चाहते हैं तो आप इसको ज़रूर चेकआउट कीजिए और इनका जो बूट कैंप है ये ज़रूर ज्वाइन कीजिए। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप ये पता लगाना चाहते हैं कि आज के टाइम पर आप फुल स्टैक डेवलपर जैसी प्रोफाइल पर कितनी अर्निंग करना चाहते हैं, तो आप जो इनका कैलकुलेटर है, Salary Calculator है, इसको भी यूज़ कर सकते हैं और चेकआउट कर सकते हैं कि कितनी अर्निंग आप इस वक्त फुल स्टैक डेवलपर की प्रोफाइल पे। सो गाइस, चेकआउट कीजिए इस बड़ी अपडेट को। अब मैं आपको एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगी। ये तो रही बात उन job opportunity की जो कि नॉर्मली आई है, लेकिन अगर आपको देखना है कि आपके शहर में या आपके स्टेट में कौन सी वैकेंसीज आई हैं, तो आप देखिए यहाँ पर साइड में आपको जो है वो फिल्टर दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना स्टेट सेलेक्ट करना है। तो देखिए, अगर आप महाराष्ट्र से हैं तो महाराष्ट्र की वैकेंसी देख सकते हैं, अगर आप यूपी से हैं तो यूपी की वैकेंसी देख सकते हैं, अगर आप पंजाब से हैं तो पंजाब की वैकेंसी जो है वो देख सकते हैं। आप अपने स्टेट को सेलेक्ट करके वहाँ की जॉब अपॉर्चुनिटीज़ जो है डायरेक्टली यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर यूपी क्लिक कर देती हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पर यूपी क्लिक करूँगी तो देखिए यहाँ पर एक हज़ार के आसपास जो है यूपी में वैकेंसीज आई हैं, जो कि अलग अलग पोस्ट की है। आप देख सकते हैं आरबीबी की वैकेंसी है नोएडा लोकेशन की, सेल्स मैनेजर की वैकेंसी है वाराणसी की, इसके साथ साथ सेल्स मैनेजर की वैकेंसी नोएडा में भी आई है, सेल्स मैनेजर की वैकेंसी कानपुर में भी आई है, टीम मैनेजर की वैकेंसी यहाँ लखनऊ में आई है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं सेल्स मैनेजर की वैकेंसी प्रयागराज में भी आई है। तो यहाँ पर आपको कई सारी वैकेंसीज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अब आप एक पर्टिकुलर सिटी में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ देखना चाहते हैं तो देखिए पर्टिकुलर सिटी का भी यहाँ पर फिल्टर दिया गया है। आप देखिए यहाँ पर सिटी में आइए। अब जैसे मैंने यूपी सेलेक्ट किया था तो यूपी की जो सिटीज़ हैं जहाँ पर हायरिंग चल रही हैं वो सारी सिटीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आप अपनी सिटी जो है वो सेलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पर नोएडा सेलेक्ट कर लेती हूँ। नोएडा में तकरीबन 80 के आसपास जॉब वैकेंसीज यहाँ पर रिसेंटली पोस्ट हुई हैं, जो कि सारी की सारी लेटेस्ट है। अब आप इनमें से जिस भी लोकेशन पर सूटेबल हैं या जिस भी प्रोफाइल में सूटेबल है, आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरह से अगर आप कुछ ऐसी अपॉर्चुनिटी देखना चाहते हैं जिसमें कम एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट है, आप देख सकते हैं यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पर वन टू टू ईयर का एक्सपीरियंस, जीरो टू वन ईयर का एक्सपीरियंस, यहाँ पर एक्सपीरियंस वाइज भी फिल्टर आपको दिखाई दे जाएगा। अब मैं चाहती हूँ कि मुझे वो वैकेंसीज दिखाई दें जिसमें ज़ीरो टू वन ईयर का एक्सपीरियंस ही रिक्वायर्ड है, या यूँ कहें जिसमें फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे ही मैं यहाँ पर ज़ीरो टू वन ईयर का एक्सपीरियंस जो है डालती हूँ, यहाँ पर सेलेक्ट करती हूँ, यहाँ पर मैंने ऑलरेडी ऑलरेडी जो है लोकेशन वाइज फिल्टर लगा रखे हैं, तो मैं यहाँ पर क्लियर कर देती हूँ। अब मैं यहाँ पर जो है सेलेक्ट करती हूँ वन टू टू ईयर्स। देखिए ज़ीरो टू वन ईयर वाली एक्सपीरियंस वाली जो वैकेंसी है ना, ये नोएडा ही में ही मेरे को देखने को मिल रही थी। तो सबसे पहले आप ऐसे ही करिएगा, आप आप अपना स्टेट सेलेक्ट करिएगा। यहाँ पर मैं वापस से यूपी सेलेक्ट कर लेती हूँ, उसके बाद जो है यहाँ पर अपनी सिटी सेलेक्ट कर लेती हूँ, नोएडा मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। ठीक है, अब मैं यहाँ पर एक्सपीरियंस जो है वो सेलेक्ट करती हूँ। एक्सपीरियंस जो है ना, ये लोकेशन और स्टेट सेलेक्ट करने के बाद आएगा। देखिए अलग अलग जगहों की अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, यहाँ पर नोएडा लोकेशन पर फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मे बी दूसरी लोकेशन पर एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट हो। ये बैंक टू बैंक डिपेंड करता है, साथ ही साथ ब्रांच टू ब्रांच डिपेंड करता है। अब नोएडा इतना बड़ा शहर है, इतने सारे लोग वहाँ पर रहते हैं, तो ईजिली जो है काम हो जाता है, लोग भी बहुत जल्दी सीख जाते हैं। तो उस हिसाब से यहाँ पर जो एक्सपीरियंस मांगा गया है ये जीरो जीरो टू वन ईयर का मांगा गया है। तो यहाँ पर ज़ीरो टू वन ईयर एक्सपीरियंस वालों के लिए दो ही वैकेंसी है। पहली तो है ऑपरेशन एग्जीक्यूटिव कार्ड ऑपरेशन, दूसरी है ऑथराइज आरएलओ की। तो ये दो जॉब वैकेंसीज है जिसमें ज़ीरो टू वन ईयर का एक्सपीरियंस ही रिक्वायर्ड है। तो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर Click करेंगे, इस वैकेंसी के, के लिए क्या काम आपको करना होगा, क्या क्वालिफिकेशन यहाँ पर रिक्वायर्ड है, किस तरीके की स्किल्स रिक्वायर्ड है, वो सारी जानकारी ना आपको डायरेक्टली यहाँ पर इस तरीके से देखने को मिल जाएगी। अब आपको यहाँ पर अगर अप्लाई करना है तो यहाँ पर अप्लाई नाउ के बटन पर आपको Click करना होगा। यहाँ पर लॉग इन करके आपको इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर देना होगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बताना चाहूँगी कोई चार्जेस, कोई फीस नहीं है अप्लाई करने की, ना ही इंटरव्यू में बैठने की। Hundred percent free of cost job है, किसी तरीके की कोई फीस, किसी तरीके के कोई चार्जेस यहाँ पर आपसे नहीं लिए जा रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और दिखाना चाहूँगी। ये थी बात सिटी की, स्टेट की, एक्सपीरियंस की। अब यहाँ पर आप है ना टाइटल वाइज भी फिल्टर लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप एक पोस्ट पर एक्सपीरियंस्ड हैं, आपको उसी पोस्ट पर वैकेंसी चाहिए, तो यहाँ पर आप टाइटल का फिल्टर लगा सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए कौन कौन सी टाइटल में वैकेंसी आई है, तो वो सारे टाइटल्स आपको यहाँ पर इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। RBB teller, RBB personal banker, customer care executive, branch manager, जिस भी प्रोफाइल में आपके पास एक्सपीरियंस है या जिस भी प्रोफाइल में आप अप्लाई करना चाहते हैं तो वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर जो भी वैकेंसीज जिस भी लोकेशंस की होंगी वो यहाँ पर आपको ऐसे देखने को मिल जाएंगी। तो कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव की प्रोफाइल पर भी वैकेंसीज आई हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको वैकेंसीज जो देखने को मिल जाएंगी ये वीडियो केवाईसी की पोस्ट पर भी देखने को मिल जाएंगी, कलेक्शन डिपार्टमेंट में भी देखने को मिल जाएगी। तो गाइज आप चूज़ कीजिए कि कौन सी वैकेंसी के लिए आप यहाँ पर सूटेबल हैं, देन उसके अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट कीजिए अपना स्टेट, अपनी लोकेशन और डायरेक्टली यहाँ पर अप्लाई नाउ के बटन पर क्लिक करके डायरेक्ट HDFC Bank की ऑफिशियल वेबसाइट से अप्लाई कर दीजिए। आपको बताना चाहूँगी जो भी मैं वैकेंसीज लेकर के आती हूँ ये वेरीफाइड होती हैं, ऐसे पोर्टल से होती हैं जहाँ पर कोई फीस या कोई पैसे नहीं लिए जाते या जहाँ पर वाकई में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं, या फिर डायरेक्टली कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जो वैकेंसी अपडेट पोस्ट होती हैं वहाँ से मैं आप सभी के लिए खोज खोज कर वैकेंसीज लेकर के आती हूँ। तो आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, एक प्लेटफॉर्म है आप सभी के लिए jobnow247.com, आप उस पर विजिट कीजिए और अपनी मनचाही नौकरी में डायरेक्टली अप्लाई कीजिए। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इसे लाइक कीजिए और इसी तरह की वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much and bye bye.